हेलो दोस्तों, जय हिंद। देखिए, कल हमने जो लेक्चर लिया था उसमें हमने देखा था कि मैन वर्ब को जितनी भी मैन वर्ब होती है वो सभी प्लूरल फॉर्म में होती हैं। तो हमने वो कल जो लेक्चर में हमने देखा था कि मैन वर्ब को सिंगुलर से प्लूरल बनाने के नियम, है ना। मैन वर्ब को मैन वर्ब जितनी भी थी उसको प्लूरल से सिंगुलर बनाने के नियम देखे। आज हम देखेंगे जितनी भी नाउन होती है वो सभी सिंगुलर होती हैं। तो आज हम जो है जितनी भी सिंगुलर जितनी भी नाउन होती हैं या अर्थात संज्ञा होती हैं उनको सिंगुलर से प्लूरल किस तरीके से प्लूरल किस तरीके से बनाते हैं उस तरीके का आज हम नियम देखेंगे, राइट। चलिए, तो हम हैश टैग बना के नोट कर लेते हैं कि सिंगुलर Singular Noun अर्थात एक वचन संज्ञा संज्ञा को प्लूरल बनाने के नियम। तो ये हमने देखा कि Singular Noun है वो Singular Noun को प्लूरल बनाने के नियम। जितनी भी नाउन होती हैं आप याद रखिए, जितनी भी नाउन होती हैं वो सभी सिंगुलर होती हैं और जितनी भी मैन वर्ब होती हैं वो सभी प्लूरल होती हैं, इसलिए हमें उन्हें सिंगुलर और प्लूरल बनाने की आवश्यकता पड़ती है। चलिए, तो पहला हम यदि इसमें हम देखना चाहें तो हम एक एग्जाम्पल के तौर पर ले लेते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल है class, C L A double S, class माने होती है कच्चा। तो क्लास में हम क्लासेस कर देते हैं, तो किस तरीके से हम क्लासेस कर देते हैं, क्यों हमें आवश्यकता पड़ती है एस लगाने की, हमें एस क्यों नहीं लगा देते कि क्लासेस में केवल एस लगा देते हैं, एस नहीं लगाते। तो इस तरीके के हमें नियम क्यों आवश्यकता पड़ती है, इसलिए हमें नियमों में इंग्लिश जो होती है उसे हमें नियमों की आवश्यकता पड़ती है, राइट। चलिए, तो एक एग्जाम्पल के तौर पर ले लेते हैं। ये हैशटैग, ये हमारा ये हम जो है ना Singular Noun को प्लूरल बनाने के नियम हम पढ़ रहे हैं कि जितनी भी नाउन होती है वो सभी सिंगुलर होती है, हमें उसको हम उनको कैसे प्लूरल बनाते हैं, राइट। चलिए, तो यदि हम देखना चाहें तो एग्जाम्पल के तौर पे यदि हम देखना चाहें तो ये क्लास एग्जाम्पल हो जाए। क्लास माने होती कच्चा क्लास, तो क्लास हम करते हैं तो क्लास में एस लगाकर ई एस लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं? ई एस लगा देते हैं। तो यहीं पर एक नियम बन जाता है कि यदि नाउन के अंत में, यदि सिंगुलर जितनी भी नाउन, देखिए मैं Singular Noun आप बोलूँगा, केवल नाउन नहीं बोलूँगा, और यदि नाउन भी बोल दूँ तो आपको केवल दिमाग में क्लिक कर, कर जानी चाहिए कि जितनी भी नाउन होती है वो सभी सिंगुलर होती हैं, ठीक है ना। तो इसी हमें Singular Noun को प्लूरल बनाने के नियम पढ़ रहे हैं। तो यदि Singular Noun के अंत में S O, S O, double S O, C H O, S O, X O, Z O, O हो, E T C, E T C का एटसेट्रा और भी हो सकते हैं, केवल इतने ही नियम में भी हो, इतने ही होते हैं। तो उनके लास्ट में ई एस लगाकर हम उसको Plural Noun बना देते हैं। क्लियर है? चलो, तो हम रूल रूल के तौर पे हम लिख लेते हैं देखिए मैं पहले रूल लिखूंगा, रूल जो आप मैंने एग्जाम्पल के तौर पे मैंने समझाने के लिए आपको मैंने यहाँ लिखा है, तो पहले मैं रूल लिखूंगा, रूल लिखने के बाद आप जो एग्जाम्पल है उसको नीचे लिखेंगे। जिस तरीके से आप रिवीजन करना चाहो तो वो दिमाग में जल्दी क्लिक कर जाए। यदि आप नहीं भी लिखना चाहो तो केवल इस तरीके के आप एग्जाम्पल के तौर पर यदि समझना चाहो तो एग्जाम्पल के तौर पर समझ लीजिए, ठीक है ना। चलिए तो इसमें रूल क्या बन जाता है, तो रूल वन लग, रूल वन लिख लेंगे, रूल वन लिख दें, रूल, रूल वन लिखेंगे। यदि सिंगुलर, यदि Singular Noun, यदि Singular Noun के अंत में, अंत में का अर्थ है लास्ट में, लास्ट में एस हो, डबल एस हो, एस एच हो, सी एच हो, एक्स हो, वाई एक्स हो, जेड हो, ओ हो, E T C. E T C का अर्थ है एटसेट्रा। और भी हो सकती है, वैसे इतनी होती, ज़्यादा और ज़्यादा लिखने की आवश्यकता नहीं, बट इतनी होती है, ठीक है। यदि Singular Noun के अंत में ला, अंत में S O, S H O, S H O, C H O, X O, Z O, E T C हो, तो, तो हम Singular Noun के, Singular Noun के अंत में ई एस लगाकर, लगाकर plural Noun बनाते हैं। plural Noun का अर्थ है बहुवचन संज्ञा बनाते हैं, ठीक है ना। एग्जाम्पल हम आपको दे दिया कि क्लास क्लासेस हो जाएगा। लास्ट में क्या था, डबल एस था, तो डबल एस के कारण हमने क्या लगा दिया, ई एस। ई एस लगाने से हमें ये क्या बन जाएगी, plural Noun बन गई। क्लियर है। तो ये एग्जाम, ये हमारा रूल नंबर पहला कहलाता है। समझ में क्लियर आ गया, समझाने की आवश्यकता नहीं। यदि मैं नाउन, यदि Singular Noun के अंत में एस हो, डबल एस हो, सी एच हो, एक्स हो, जेड हो, ओ हो, तो लास्ट में ई एस जोड़कर हम उसे प्लूरल, plural Noun बनाते हैं। क्लियर है। चलिए तो इसको नोट कर लीजिए। अब हम रूल नंबर सेकंड पढ़ेंगे। रूल नंबर सेकंड यदि हम बात करें तो आपने एक शब्द सुना होगा बेबी, जिनके लास्ट में बाई आता है। तो बेबी हम हटाकर बेबीज कर देते, अर्थात बाई को हटाकर I S कर देते। तो हमें क्यों कर देते हैं, उसमें हम एस क्यों नहीं लगा देते? जैसे बेबी है तो बेबीज कर देते, केवल एस लगा देते, तो हम उससे क्यों हम ये I S लगा देते बाई को हटाकर? तो इसलिए हम ये अगला रूल पढ़ेंगे, तो आप इसको नोट कर लीजिए।
चलिए रूल नंबर सेकंड यदि हम बात करना चाहें तो उसके, उससे पहले हम एक एग्जाम्पल लेंगे। एग्जाम्पल लेंगे तो एग्जाम्पल हमारा एक बहुत सिंपल है, baby, B A B Y, baby. Baby माने बच्चा होता है, जो भी माता जो भी गर्भवती होती है उसके बाद जो बच्चा होता है वो छोटा है ना, उसको हम बेबी कहते हैं। तो एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम देखना चाहें तो बेबी, बेबी, बेबी का यदि हम plural Noun बनाएं तो बेबीज हो जाता है, बेबीज यानी बाई को हटाकर क्या कहना है, बाई को हटाकर आई एस लगा दी। तो आप ये कि रूल ये कि याद रखिए, यदि Singular Noun के बाद यदि बाई हो और बाई से पहले कॉन्सोनेंट हो, क्या हो, कॉन्सोनेंट बी है वो क्या है, कॉन्सोनेंट हो, तो यदि, यदि Singular Noun के लास्ट में बाई हो, बाई से पहले यदि कॉन्सोनेंट हो तो बाई को हटाकर हम आई ई ई एस लिख देते हैं, अर्थात आई एस लगाकर हम सिंगु-, अ, plural Noun बना देते हैं। तो यही यही रूल बन जाता है। तो रूल नंबर सेकंड क्या कहलाता है, रूल सेकंड, रूल सेकंड क्या कहलाता है, यदि, यदि सिंगुलर, यदि Singular Noun के, नाउन के लास्ट में वाई हो और बाई से पहले, पहले या पूर्व है ना, या बिफोर लिख सकते हैं, बिफोर, यदि Singular Noun के लास्ट में बाई हो, बाई से पहले कॉन्सोनेंट हो यानी व्यंजन हो, कॉन्सोनेंट व्यंजन हो, तो हम बाई को हटाकर आई ई एस लगाकर, यदि कॉन्सोनेंट को हटाकर सॉरी कॉन्सोनेंट व्यंजन को हम बाई को हटाकर आई एस जोड़कर, जोड़कर plural Noun बनाते हैं, plural Noun बनाते हैं। तो ये रूल नंबर सेकंड कहलाता है। यदि मेन वर्ब के अंत में बाई हो, सॉरी, यदि नाउन के अंत में बाई हो, बाई से पहले कॉन्सोनेंट हो, तो कॉन्सोनेंट यानी कॉन्सोनेंट हो तो बाई के स्थान पर यानी प्लेस पर आई ई एस जोड़कर हम plural Noun बनाते हैं। तो ये रूल नंबर सेकंड कहलाता है। क्लियर है? ये आप नोट कर लीजिए। सबसे पहले रूल नंबर सेकंड लिखिए, उसके बाद एग्जाम्पल नीचे लिखिए, ठीक है ना। चलिए नोट कर लिया। चलिए अब रूल नंबर हम थर्ड, रूल नंबर हम थर्ड पढ़ते हैं। आपने दरअसल देखा होगा कि हम एक एग्जाम्पल के तौर पे ले लेते हैं लीव्स, है ना, तो एल ई ए वी है ना, इस तरीके का होता है। तो उसमें हम यदि एफ हो, है ना, एफ ई हो, तो हम एफ और एफ ई के स्थान पर वी एस लगा देते हैं, यानी लिव की जगह लिफ्स हो जाता है। वो क्यों हो जाता है, हमें क्यों आवश्यकता पड़ती है, तो हमें रूल पढ़ने पड़ते हैं इंग्लिश के इस तरह से, है ना। तो चलिए ये आपने नोट कर लिया, चलिए नोट कर लें प्लीज़। चलिए अब हम एग्जाम्पल ले लेते हैं leaves, L E A V sorry F. ये रूल नंबर हम जो है ना, वो रूल नंबर हम थर्ड पढ़ेंगे। सेकंड हमने फर्स्ट पढ़ लिया, सेकंड पढ़ लिया, थर्ड पढ़ लिया। अब रूल नंबर सेकंड में एग्जाम्पल लेंगे तो ये आ जाता है लीफ, है ना, ये लीफ। तो लीव्स के स्थान पर हम लीव्स कर देते हैं, एल ई एफ एफ हटाकर वी ई एस कर देते हैं, इस तरीके के। दूसरा एग्जाम्पल लेना चाहें तो लाइफ, लाइफ माने जीवन होता है, तो लाइफ यानी एफ ई हटाकर वी ई एस लिख देते हैं, लाइफ्स वी ई एस। तो ये, ये अब ये हमने जो कर दिया कि एफ और एफ ई के हटाकर हम ई एस लगा देते तो लगा देते तो ये एक रूल बन जाता है। क्लियर है। यदि अब रूल बनाने का नियम क्या हो जाए, आप भी रूल बना सकते हैं केवल एग्जाम्पल देके। कैसे, यदि नाउन, यदि Singular Noun के अंत में एफ हो, एफ ई हो, तो हम एफ और एफ ई के स्थान पर वी ई एस लगा देते हैं, तो वह सिंगुलर सॉरी plural noun बन जाता है। क्लियर है। चलिए तो हम रूल लिख लेते हैं। रूल क्या कहलाता है, रूल थर्ड में क्या कहलाता है, यदि यदि सिंगुलर सिंगुलर Singular Noun के Singular Noun के अंत में अंत में एफ हो या एफ ई हो तो हम एफ या एफ ई के प्लेस पर प्लेस पर वी ई एस लगाकर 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 single plural plural pronoun plural pronoun plural noun बना देते हैं। इस तरीके। रूल क्या कहता है, यदि Singular Noun के अंत में एफ हो एफ ई हो तो हम बा एफ या बी के प्लेस पर यानी स्थान पर वी एस लगाकर plural Noun बना देते हैं। तो जो लीफ था वो सिंगुलर था, लीफ से यदि हमने प्लूरल यदि उसको नाउन बनाना चाहते तो लीव्स हो गया, यानी एल ई एफ एफ हटाकर क्या हो गया, वी एस हो गया। इसी तरह के life L I F E यानी एफ ई हटाकर हमने वी एस लगा दिया, तो इसी स्थान इसी प्लेस से हमारा plural Noun बन गया। तो ये रूल नंबर हमारा थर्ड कहलाता है। आगे आप नोट कर लीजिए, बहुत बेहद सिंपल है। चलिए रूल बस इतना ही कहलाता है कि यदि Noun के अंत में एफ हो, एफ ई हो तो उसे हम वी एस लगाकर हम plural Noun बना देते हैं, plural Noun बना देते हैं। क्लियर है। चलिए अब देखिए कुछ एक्सेप्शन होते हैं, अर्थात अपवाद होते हैं। जैसे कुछ आपने देखा होगा मनुष्यों में भी कुछ अपवाद हो जाते हैं। कोई अब जैसे अब अपवाद की बात करें तो इंसान का जैसे रूपरेखा होना चाहिए वो समान होनी चाहिए, तो कुछ ट्रांसजेंडर बन जाते हैं, ना तो वो लड़की होते ना लड़का होते, तो इस तरीके के वो कुछ अपवाद बन जाते हैं, वो ना तो पुरुष होते ना ही स्त्री होते हैं, तो इस तरीके के वो समाज के एक अपवाद की श्रेणी में रखा जाता है उनको। तो इसी तरह के इंग्लिश में भी कुछ अपवाद होते हैं, अपवाद का अर्थ है एक्सेप्शन होते हैं। जैसे उनमें ये रूल फॉलो ही नहीं करता है, क्या करता है ये रूल फॉलो ही नहीं करता है, तो उसे रूल फॉलो ना करके तो उसे में क्या लगाना पड़ता है, केवल जो लीव्स हमने वी एस लगाया उसमें वी एस ना लगाकर केवल एस लगाते थे। ये कुछ गिने चुने हैं, केवल मैं आपको नोट करा देता हूँ, केवल उतने ही आते हैं, राइट। चलिए इसको नोट कर लीजिए, चलिए नोट कर लिए। और रूल नंबर हम फोर, रूल नंबर फोर तो नहीं कहेंगे, रूल नंबर थ्री में ही हम एक करके नोट लिख लेंगे। क्या कर लेंगे, नोट, नोट, नोट में हम क्या करेंगे कि नोट में जैसे रूफ है, है ना, रूप हो गया तुम्हारा, चीप हो गया, ठीक है ना, सेप हो गया, तो इस तरीके के यदि Noun आते हैं तो उसमें केवल एस लगाकर हम plural Noun बना देते हैं। क्लियर है। चलिए तो नोट में हम क्या लिख देते हैं, जैसे रूफ हो गया, रूफ, रूफ का क्या होगा, रूफ्स हो जाएगा, केवल एस लगा देंगे, राइट। रूफ्स यदि ऐसे ही सेफ होता है एस ए एफ ई, तो इसमें सेफ में क्या हो जाता है, S A F E E S, तो यहाँ ई एस नहीं समझिए क्योंकि सेफ में एस ए ई ई तो था ही, तो एस लगा दिया, केवल एस लगाया, ई एस नहीं लगाया है, ये ये बात आप ध्यान रखना, ठीक है ना। ऐसे ही चीप होता है, सी एच आई ई एफ, यानी चीप में क्या हो जाएगा, चीप्स हो जाएगा, इस तरीके का, राइट। और फिर इसमें रूल बनाने की आवश्यकता क्या है, मुझे लगता है कोई रूल बनाने की आवश्यकता नहीं है, बस आप समझ लीजिए। एक यदि मैं एक और देखना चाहें तो रूप हो गया, सेप हो गया, चीप हो गया, है ना, तो एक प्रूफ ले लेते हैं। प्रूफ भी इसी तरह का श्रेणी में आता है, प्रूफ।
तो प्रूफ में भी क्या हो जाएगा, प्रूफ्स हो जाएगा। जैसे दरअसल आपने प्रूफ जैसे मैथ्स में पढ़ा होगा कि ये हेंस द प्रूफ, यानी इसको सिद्ध कर दिया, तो इस तरीके रूफ्स में एस लगा दिया तो वह सिंगुलर, अ, plural Noun बन गया, है ना। ये रूफ जो केवल आर डबल ओ एफ था, रूफ माने छत होता है, तो वो सिंगुलर होता है, Singular Noun है। यदि उसको plural Noun बनाना होता है तो उसमें एस लगा देते हैं। इसी तरह का शेप है, उसमें केवल एस लगा देते, चीप है इसमें एस लगाते थे, प्रूफ है तो उसमें एस लगाते थे। इस तरीके के ये अपवाद हो गए, है ना। ये एक्सेप्शन आप लिख सकते हैं ना, ये रूल को फॉलो, एक्सेप्शन देखिए क्या चीज़ होती है, उस चीज़ को फॉलो ना कर रहा हो, उससे हटकर हो, तो वो एक्सेप्शन बन जाता है, अर्थात अपवाद बन जाता है। क्लियर है? चलिए, तो इसको, अ, नोट की जगह ना लिख के एक्सेप्शन लिख लेते हैं ना, एक्सेप्शन, एक्सेप्शन। यदि हिंदी में बात करें तो अपवाद होता है, अपवाद, अपवाद, इस तरीके। क्लियर है? आप नोट कर लीजिए। चलिए, आपने नोट कर लिया। अब आपने कभी मैन सुना होगा, वुमेन सुना होगा, तो उसमें एम ए एन की जगह एम ई एन कर देते हैं, है ना। वुमेन होता है W A M N, women माने महिला होती है, तो उसमें, अ, प्लूरल यदि बनाते हैं, यदि हम plural Noun बनाते हैं तो W O M E N कर देते हैं। इस तरीके के, अ, लाउस होता है तो लाइस कर देते है ना, माउस होता है तो माइस कर देते, और मा-, इस तरीके के हम कुछ नाउन होते हैं उन्हें हम वॉवेल्स में ही केवल कन्वर्ट करके हम plural Noun बना देते हैं। क्लियर है? चलिए, इसको आपने नोट कर लिया। चलिए, अब ये रूल नंबर हम 4 देख लेते हैं। रूल नंबर 4 क्या कहता है, हमें एग्जाम्पल के तौर पे देख लेते हैं। रूल नंबर 4 ये कहलाता है, एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे मैन हुआ तो मैन हुआ तो ये Singular Noun हो गया, यानी एस एन का अर्थ है Singular Noun हो गया। ये हम डैश करके लिख लेते हैं singular pronoun, sorry plural noun, plural noun, P N का अर्थ हो गया plural Noun, S N का हो गया Singular Noun हो गया, है ना। तो इस तरीके के मैन हो गया, एक एग्जाम्पल ले ले तो वुमेन हो गया, माउस हो गया, है ना, माउस हो गया। तीसरा यदि हम देखना चाहें तो टूथ हो गया, टूथ। इस तरीके का हमने एग्जाम्पल देखे। इसमें दरअसल क्या होता है कि जितने भी बॉबल हैं, आपको यहाँ बॉबल दिख रहा है, ये मैन में बॉबल क्या दिख रहा है, ये दिख रहा है, वुमेन में बॉबल ये दिख रहा है, माउस में बॉबल ये दिख रहा है, टूथ में बॉबल ये रहे, इस तरीके के, है ना। एक होता है ग्लूज होता है, ग्लूज क्या होता है दरअसल ये काले अंश होते हैं, ये अपने यहाँ तो नहीं, दरअसल आप जो, आ, मराइन जो क्षेत्र होता है उस तरीके वहाँ पाए जाते हैं मराइन, यानी ग्लूज माने काले अंश होते हैं, जिनकी काले अंश का अर्थ है उनकी गर्दन काली होती है, इसलिए ये ग्लूज कहला, ग्लूज कहलाते हैं ना। लाउस होता है, लाउस, इस तरीके के। तो यदि हम प्लूरल बनाना चाहें तो इसमें क्या हो जाएगा, एम ई एन हो जाएगा, यानी ई हो गया, ए को कहाँ में बदल दिया, ई में बदल दिया। वुमेन, यदि वुमेन को हम देखना चाहें तो वुमेन क्या हो जाएगा, वुमेन हो जाएगा। वुमेन को क्या लिख देंगे, वुमेन हो जाएगा। माउस को क्या लिख देंगे, माइस लिख देंगे, सी ई लिख देंगे, है ना। टूथ को क्या लिख देंगे, टीथ लिख देंगे। ग्लूस को क्या लिख देंगे, इसी तरह लाउस है तो लाउस को लाइस लिख देंगे, इस तरीके के, है ना, लाइस। इस तरीके के हमने नियम ये देख लिए। तो ये नियम हमने देखे तो दरअसल ये नियम हमें क्या सिखाते हैं, है ना, क्या सिखाते हैं। अब यदि हम इसमें रूल बनाना चाहें तो रूल क्या बन जाएगा कि यदि मैन वर्ब, यदि नाउन के, यदि नाउन हो और नाउन में वॉबल हो तो वॉबल को वॉबल में ही कन्वर्ट करके हम उसे प्लूरल बना बना देते हैं, plural Noun बना देते हैं। तो हमें इन्हें याद करने ही पड़ते हैं, इन्हें कोई नियम नहीं है। दरअसल एक तौर पे हम देख लेते हैं कि यदि एम एम ए एन है तो इसको ही वॉबल को ही एक, एक ही स्थान पे ही लिख दिया तो ये वॉबल बन गया। तो दरअसल ये नियम हो जाता है। और नियम तो नहीं, दरअसल इसे पढ़, अब ग्लूज का होता है तो वो ग्लीज हो जाता है, ग्लीज, इस तरीके का, राइट। चलिए, तो ये एक तरीका का नियम है, इसमें मुझे लगता है कि इसमें कोई नियम बनाने की आवश्यकता नहीं है, नोट कर लें, है ना। मैन हो गया, वो मैन हो गया, वुमेन का वुमेन हो गया, माउस का माइस हो गया, टूथ का टीथ हो गया, ग्लूज का ग्लीस हो गया, है ना, लाउस का लाइस हो गया, या एस होगा, एस। क्लियर है? चलिए नोट कर लिया। अब आगे हम एक देखेंगे, तो इसमें कोई रूल लिखाने की आवश्यकता नहीं है, रूल नंबर फोर जरूर है, तो ये दरअसल आपको याद करने पड़ेंगे, है ना। तो अगर रूल की बात करें तो केवल इस तरीके के हम बना सकते हैं रूल कि यदि नाउन, यदि नाउन है उसमें यदि वॉबल है तो वॉबल को ही वॉबल में कन्वर्ट करके हम उसको plural Noun बना देते हैं, इस तरीके के हम बना सकते हैं। क्लियर है? चलिए अब हम अगर आगे देखें, रूल नंबर फाइव देखें तो रूल नंबर फाइव में, रूल नंबर फाइव, तो रूल नंबर फाइव में जैसे सिंगुलर प्रोनाउन जैसे चाइल्ड है, है ना, ऑक्स है, तो उसमें ई एन कर देते हैं, है ना, तो उसको प्लूरल बना देते हैं। जैसे चाइल्ड, चाइल्ड हो गया, C H I L D, child का चिल्ड्रन हो जाता है, चिल्ड्रन, है ना। ऑक्स हो गया, ऑक्स का ऑक्सन हो जाता है। तो इसमें हम नियम ये बना लेंगे कि कुछ नाउन के, कुछ नाउन के अंत में आर ई एन और ई एन जोड़ के हम उसे plural Noun बना देते हैं। तो ये रूल, रूल फाइव में क्या कहता जाता है, कुछ नाउन के लास्ट में आर ई एन और ई एन ई एन जोड़कर जोड़कर plural Noun बना देते हैं, बना देते हैं। तो ये रूल बन जाता है। सबसे पहले आप रूल लिखेंगे, rule number five, rule number five में एग्जाम्पल नीचे लिखेंगे। क्लियर है? चलिए, चाइल्ड हो गया, चाइल्ड का कुछ Noun में R E N E N जोड़ के हम उसे plural Noun बना देते हैं। चलिए नोट कर लें आप इसे प्लीज, नोट कर लिए। चलिए अब आगे एक रूल हम पढ़ते हैं जो कंपाउंड Noun होते हैं। कंपाउंड Noun जैसे आपने सुना होगा है ना, mother in law, sister in law, तो उसमें हाइफन का चिन्ह होता है, तो हाइफन से पहले उसमें एस लगाकर हम उसे plural Noun बना देते हैं। क्लियर है? चलिए तो रूल नंबर सिक्स क्या कहलाता है? रूल नंबर सिक्स हो जाएगा कि एग्जाम्पल ले लेते हैं, daughter in law, daughter in law इस तरीके से लिखा जाता है। ये Singular Noun हो गया। यदि इसका हम plural Noun बनाना चाहें तो plural Noun क्या हो जाएगा? मैंने आपसे क्या किया, हाइफन से पहले एस लगाकर हम क्या लिखा देते हैं, उसमें एस लगा देते हैं, यानी डॉटर्स इन लॉ हो जाएगा plural Noun, daughters in law. अब डॉटर्स इन लॉ हो गया। अब इसी तरह का हम दूसरा लिखा है तो यहाँ ब्रदर इन लॉ की जगह क्या होगा, ब्रदर्स इन लॉ हो जाएगा, है ना। मदर, मदर इन लॉ की जगह क्या होगा, मदर्स इन लॉ हो जाएगा plural Noun. यदि हम डॉटर इन लॉ हो गया, ब्रदर इन लॉ हो गया, मदर इन लॉ की देखें तो मदर, मदर्स इन लॉ हो जाएगा, है ना। अगर फादर्स इन लॉ हो जाएगा ये plural Noun में यदि हम कन्वर्ट करना चाहें। अब हम एग्जाम्पल के तौर पर यदि हम दूसरा एग्जाम्पल देखना चाहें तो आपने एक देखा होगा गवर्नर जनरल, तो गवर्नर जनरल में गवर्नर्स जनरल लिख देते हैं, है ना, गवर गवर्नर जनरल। तो ये ये दरअसल क्या है, कंपाउंड Noun है। कंपाउंड Noun में इसका अगर हम plural Noun बनाएं तो क्या होगा, governors general, governor, governors general, general, इस तरीके का हम इसको बना देते हैं। अब दूसरा हम आ जाए तो step mother, स्टेप मदर जो सौतेली माता वगैरह होती है ना, डॉटर इन लॉ जो होती है, साली वगैरह होती है, मदर इन लॉ है ना, मदर इन लॉ सास हो जाती है, फादर इन लॉ ससुर हो जाता है, इस तरीके के जो हिंदी वर्ड होते हैं वो दरअसल आपको देखना चाहिए। गवर्नर जनरल जो होते हैं ना, गवर्नर जनरल्स हो जाते हैं प्लूरल में, अर्थात हाइपन से पहले जो शब्द आता है, अर्थात जो भी वर्ड होता है उसमें एस लगाकर हम plural Noun बना देते हैं। चलिए दूसरी बात क्या है, स्टेप मदर। तो स्टेप मदर में आपको थोड़ा ध्यान देना होगा। स्टेप मदर में दरअसल स्टेप जो है ना, स्टेप में ये एक तरह का एडजेक्टिव है। स्टेप यदि हम बात करना चाहें एडजेक्टिव या एडवर्ब मान लीजिए, यानी एडजेक्टिव क्या होते हैं जो Noun और प्रोनाउन की विशेषता बतलाते हैं। तो ये मदर यहाँ स्टेप्स ना होके यहाँ मदर्स में लगेगा, है ना, स्टेप मदर हो जाएगा, step mother, step mother father है ना, स्टेप फादर हो जाएगा। स्टेप फादर की जगह क्या होगा, स्टेप फादर्स हो जाएगा, इस तरीके की। तो ये रूल बन जाता है। रूल यदि हम रूल देखना चाहें तो क्या हो जाएगा कि सिंगुलर यानी सिंगुलर कंपाउंड Noun, Noun के मेन वर्ब में एस जोड़कर, यानी जो हाइपन से होते हैं उसे हम plural Noun बना देते हैं। तो हम लिख लेते हैं कि singular compound Noun, singular compound Noun, है ना, इस तरीके से ये वो सिंगुलर कंपाउंड Noun जो होते हैं, सिंगुलर कंपाउंड Noun के मेन वर्ड को, मेन वर्ड्स का अर्थ क्या है, मुख्य जो शब्द होता है, मुख्य, इसमें डॉटर जो मुख्य शब्द था इसलिए हम डॉटर्स में लगाया। इसमें अगर आप बात करें स्टेप मदर, तो स्टेप मदर में मुख्य वर्ड कौन सा था, तो मदर, मदर्स थी, तो इसलिए हमने यहाँ एस लगाया, है ना। इसलिए सिंगुलर कंपाउंड Noun के मेन वर्ड, मेन वर्ड्स के, मेन वर्ड्स में एस लगाकर, एस लगाकर plural Noun बनाते हैं, तो ये रूल बन जाएगा। तो दरअसल आप रूल पहले रूल नंबर सिक्स लिखेंगे, उसके बाद एग्जाम्पल लिखेंगे। ये Singular Noun हो गया, एस एन का अर्थ है Singular Noun, पी एन का अर्थ है plural Noun. कि क्या कहलाता है, यदि सिंगुलर कंपाउंड Noun के मेन वर्ड्स में एस लगाकर plural Noun बनाया जाता है, ठीक है ना। चलिए अब एक तरह का अब एडवांस रूप आ जाता है। एडवांस रूप ये हो जाता है कि कुछ नाउन होती हैं वो सिंगुलर ही रहती हैं, कुछ नाउन होती हैं वो प्लूरल ही रहती है, ना तो उनका सिंगुलर बनाया जा सकता है और ना ही प्लूरल बनाया जा सकता है। तो कुछ वर्ब होती हैं वो सॉरी वो कुछ नाउन होती हैं उन्हें याद करनी ही पड़ती है, वो सिंगुलर ही होते हैं, उनको कभी प्लूरल बना ही नहीं सकते नाउन को, और कुछ जो प्लूरल होते हैं उनको सिंगुलर बना ही नहीं सकते। क्लियर है? चलिए तो रूल नंबर हम सेवन के तौर पर लिख लेते हैं, रूल नंबर सेवन। अब हम कुछ ऐसी देखेंगे नाउन, ये दरअसल एडवांस, ये जो अभी तक मैंने कराया वो बेसिक था। अब हम दरअसल एडवांस की तरफ चलेंगे। तो एडवांस की तरफ यदि हम चलना चाहें तो दरअसल मे बी नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे, ये थोड़ा ज़्यादा बड़ा लेक्चर हो जाएगा, है ना। तो कल हम जो है ना रूल नंबर सेवन से हम करेंगे। रूल नंबर सेवन जो होगा, रूल नंबर सेवन से कुछ जैसे Singular Noun होती है, एक एग्जांपल के तौर पे बता देते हैं। जैसे Singular Noun होती है वो हमेशा Singular Noun ही रहती है, Singular Noun. जैसे इन्फॉर्मेशन हो गया, इन्फॉर्मेशन हो गया, तो जो इन्फॉर्मेशन जो है ना इसका प्लूरल बना ही नहीं सकते। और सिंगुलर जैसे फर्नीचर हो गया, फर्नीचर ये हमेशा सिंगुलर ही रहेंगी। वैसे मैं आपको बात बता दूं, जब मैं नाउन पढ़ाऊंगा ना आपको तो मैं बता दूंगा कि नाउन में यदि मटेरियल Noun हो, अब्स्ट्रैक्ट Noun हो, वो हमेशा सिंगुलर रहती है, वो उनका कभी प्लूरल बनता ही नहीं है। ये ये जब मैं नाउन पढ़ाऊंगा तब मैं आपको बताऊंगा। अभी जो है ना बेसिक के तौर पे मैं आपको बता रहा हूँ इस इस तरह की, की चीज़ें, राइट। चलिए, और कुछ होती है प्लूरल, जैसे plural Noun होती है उनका कभी Singular Noun नहीं बनाया जा सकता है। जैसे यदि हम बात कर लें पीपल, दूसरा होता है पुलिस। देखिए इसका शब्द शब्द रूप तो होता है पुलिस, पुलिस है ना, पुलिस नहीं कहते, पल, पुलिस। यदि शब्द रूप देखें तो पुलिस होता है, राइट। फिर होता है यदि दूसरा देखें तो डियर हो जाता है, ये plural Noun ही होते हैं। सीप हो जाता है, इस तरीके। ये हम एडवांस के तौर पे हम कल पढ़ेंगे इनको, तो आज हम इतना ही लेक्चर रख दें। Thank you very much. अन्नदाता का सम्मान करते रहिए, बुजुर्गों का सम्मान करते रहिए और माता पिता की आज्ञा का पालन करते रहिए। जय हिंद।